गुद मॉर्निंग बच्चों, आज हम देख रहे हमारा क्लास 6 की साइंस का चेप्टर 2 भूजन की घटक यससे पहले हमने देखा थो कि भूजन कहां से आता है, अब हम देखेंगे कि, मुख्य की स्त्रोथ क्या है, हम उसके बारे मिंने जानेंगे, थीक है, तो मैं इसको line by line आपको explain करूँगी तो अध्याए एक में हमने उन खादे-पदार्तों की सूची बनाई थी, जिने हम खाते हैं, और भारत के विभिन बागों में खाये जाने वाले विभिन विजनों के बारे में हमने बताया था, तथा इन्हें मानचित्र में अंकित किया था, एक प्रकार के बोजन में जपाती दाल और बैंगन का भरता हो सकता है तो दूसरे में चावल, सामबर तथा भिंडी हो सकती है इसके अत्रिक्त अन्य भोजन में अपपम, मचली तथा सबजी हो सकती है तो अब हम देखेंगे क्रियकलापी की में आम तोर पर हमारे आहर में अन्य से बना कम से कम एक विंजन होता इस तरह के अहर के कुछ उधारण सारणी 2.1 में दिये गए है अध्याए 1 में प्रस्ताविच क्रियकलाप 2 में आपके द्वारा सारणी में दर्शाय गई विंजन छाटी है इस सूची में कुछ अन्य विंजन जोड़िए तथा इसे सारणी 2.1 में दर्शाय गई विदी से आपके पूरा कीजी है हमने क्या कीया था कि क्रिकलाप 2 जो ःद्या एक उसमें जो जो विंजन दिये हैं और इस सूची में कुछ अन्य विंजन है उन्हें इसमें जोड़ना है जो 2.1 जो हमारी इवाली जो सारणी है 2.1 इसमें हमें इसमें आमें फिल करना है ठीक है तो लोगों के लिए संभव नहीं हो पाता कि इस तरह के विविद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्विद्वि ए समे जिए इस कछी में हमारे श्ड़ीर के कै smallest क्या है इस कथी समगरी में हमारे शडीर में कुछ आवशेट कहते हैं पोशक पोशक कहते हैं हमारे भूजन में मुख्य कौन सा पोशक होते हैं ऐप trafficking आपने आप जब आप कुछ भी Hungarian से कुछ ले के आते तो उसके package पर लिखा क्या होता है कार्भी आइडरेट कितना है प्रोटीन ये टामिन कितना है अब इसके अत्रिक्त हमारे भोजन में रुकशानस तथा जल भी शामिल है । जिनके हमारे शरीन को आवशक्ता होती है ठीक है अब क्या सभी खाद्य पदार्थों में ये सभी पोशक उपलब्द होते हैं कुछ साधरन विदियों से हम यह जान सकते हैं कि कच्ची सामगरिया पके हुए बोजन में कौन सा एक ये अधिक पोशक तत्त पस्तित है तो कार्भुहाइटरीट प्रोटीन वसा के परेक् काल सकते हैं तो आईए हम इन परेक्षनों को करके प्रेक्षनों को सार्णी 2.2 में लिखें तो हमारी ये वाली सार्णी थी ये 2.1 थी अब हम इसको क्या करना है 2.2 में हम इन प्रेक्षनों को लिखना है इन परेक्षनों को करने के लिए आपको आयोडीन, कॉपर सेलफेट तथा कास्टिक सोडा विलियनों की आवशकता होगी आपको कुछ परक न लियों तथा एक डॉपर की भी आवशकता होगी, तो अभी अभी यह उनलाइन से हम कर नहीं सकते। आपको कुछ परकनली होता था एक डॉपर की भी आवशक्ता होगी इन परिक्षणों को पके हुए भूजन तथा कच्छी सामगरी पर कने तो इन परिक्षणों से प्राप्त परिक्षणों को सानी 2.2 में दिये गए तरीके से लिख सकते हैं इस साइडी में कुछ खादे पतार दर्शाय गए हैं अपना परिक्षण इन पर या अन्य किसी उपलब्द खादे पतार पर कर सकते हैं इन परिक्षणों को साफधानी से कीजिए और किसी बिरसायन को खाने या चखने का प्रयास मत कीजिए यदि आवशक विलिंग तदकाल तो आपके अध्यापक नेम लिविदी से उन्हें तयार करा सकते हैं आएए विविन खादे पतारतों की जाच करके देखें कि किसमें कार्बोहाइड़िट उपस्तित है कार्बोहाइड़िट कई प्रकार की होते हैं हमारे भूजन में पायजाने वाले मुख्य परिक्षन के लिए खादे पदार देकट्टी सामगरी की अलप मात्रा लीजिए, हमें थोड़ा सा लेना है खाने का सामान और इसमें तनू आयोडीन विलियन की दो-तीन मूदे डाली खादे पदार के रंग में होने वाले परिवरतन को देखिए क्या यह नीला या काला हो गय किसमें मंड है और अपने परिक्षनों को सार्णी 2.2 में लिखी हमें इस वाली सार्णी में लिखना है तो प्रोटीन के लिए परिक्षन करेंगे अब हम प्रोटीन के परिक्षन के लिए किसी खादे पदार की थोड़ी मात्रा लीजिए जिस खादे पदार का परिक्षन कर आप ड्रॉपर की सायत आसे परकनली में दो बूंद कॉपर सुलफेड का विलियन तथा दस बूंद कास्टिक सोडा का विलियन डाल है अब हमें क्या करना है is में man यूजा करना कर देखा हुआ कि परखनली का पदार्थ ao dates बैंग्नी खादे पदार्थ की प्रोटीन की उपस्तिती को दर्शाता है अगर इससे पहले आयोडीन का करा था उसमें नीला रंग हो गया था तो वो दर्शाएगा की कार्भोईडेट का अब आप इस परिक्षन को किसी दूसरे खादे पदार्थ के साथ दोहरा सकते हैं वसा के लिए क्या करना है हमें खादे पदार्थ की अलपमात्रा लेना है और इसे एक कागस की टुकुड़े पर लपेट कर कूटी है ठीक है अब ज्यान रखें कागस वटना जाए और अब का तो आपको एस द्वब्बे से आने वाला धुनला प्रकाश दिखाई देता है तो कागस पर तेल का धब्बा खादे पदार्थ में वसाकी हो बस्तिती दर्शाता है अब बहुत बहुत ऑईली था तो खादे पदार्थ में कभी-कभी जल की भी कुछ मात्रा हो सकती दशा मे इन पदार्थ को कागज पर धीरे धीरे रगड़ी और कुछ समय के लिए कागज को सुखा दे जिए ताकि यदि खादे पदार्थ से कुछ जल आया हो तो वह सूख जाए और इसके बाद यदि कागज पर तेल का कोई धबा ना रहे तो यह पता चलता है कि खादे पदार्थ में वसा उपस्थित नहीं है ठीके अब यह परिक्षन क्या दर्चाते हैं क्या वसा प्रोटीन दथा मंड उन सभी खादे पदार्थ में उपस्थित हैं कि या एक खादबदार्त में एक से अधिक पोशक्तत वुपस्थ tập होते हैं अब आ Πếूनल K alltidman तो परिख्ष Quinn के लिए खादबदार्त्य। क्या वशकता है कार्बो हाईडरेट ने वाला भूजन भी जिसमें कार्बो हाईडरेट होता है वो क्या होते हैं on usha episig यह किस किसमें होता है शकरकंड जार्डे के जो कंदे होते उसमें आलू गन्ना पपीता तर्बुज आम मक्का बाज ला Port une मुंग फल्blick, गिरी, तेल, अंडे, उस्त्रोथ, पदप यह नीचे स्ट्रोथ, पदप यह स्ट्रोथ, यह नीचे में क्या होता है यह मासा धी नाथ है वसा थैदें अब हम देखते हैं चना, मूंग, तुवर, राजमा, सोयाबीन, मटर और 2.6 में क्या है विटामिन A के स्त्रोथ हैं जिसमें है आम, पपीता, गाजर इसमें विटामिन A होता है और विटामिन B होता है गेहों में होता है यकृत में होता है और चावल में होता है विटामिन B फिर आता है हमारा विटामिन C तो यह किस में होता है? यह जो खट्टे पल होते है संथरा, टमाटर, अम्रूद, मिर्च, निब्बू और आवला इसमें हमारा विटामिन C होता है, तिक है अब चुत लिये 2.5 के जो है A और B वो प्रोटीन के स्ते होता है, यह प्र और प्रोटीन यूखत भोजन यूप्राय शरीर ब्रच बोजन सकते विटामिन ड्रोगों से धुक्तों करते हैं विटामिन ए बीच तो यह हमारे हो गए 6 विटामिन हो गए तो इनकी नाम से जाना जाता है विटामिन के एक समू को विटामिन B कॉम्पलेक्स कहते हैं और हमारे शरीर को सब ही प्रकार के विटामिन अहीं की आवश्कता होती, działa कि रहते हैं हम सब्सक्ति सब्सक्रा एक विटामिन दी होता है, विटामिन दी होता है में हमारी मदद करता है वितामिन ली हमारी अस्तियों और डांतों के लlight केलशियम करने में हमारे शरीत की साहत अकरता है विविवन वेटाράमिनों से भरपूर भूजन चिरव 2.6 और से Amen to new आयोडी मिलता है और फिर हमारा दूद हो गया लोहे के स्त्रोथ भी यहीं है कैल्शियम के भी कुछ स्त्रोथ होते हैं लोहे के भी स्त्रोथ होते हैं पालक जिससे हमें आयरन मिलेगा ठीक है और कुछ खनेजलबनों के स्त्रोथ होते हैं जैसे की दूद हो गया तो ही हमारे ख तूर के परकाश में नहीं रहते जिससे लोगों में में रखता है निसे लोगों में यह कम फोस्ति शरीर को करो सकति है अवरशक्तन हैила इफ न और आ şu घुनी सकते हैं इस बात को वेस्ट देखा होगा फिर भी किसी कतिव सामगरी में कि निश्चित पोशक की मात्रा दूसरे पोशकों की मात्रा से अधिक हो सकती है और दूसरे पोशकों तसा जलकी बे आवशकता होती है, हमें भरपूर पाने भी पीना चाहिए, ठीक है, आहारी रेशे रुक्षांस के नाम से जाने जाते हैं, ठीक है, जो छोटे-छोटे होते हैं, विटामिन्स होते हैं, तो उन्हें हम क्या बोलते हैं, रुक्षांस और हमारे खाने में दान करते हैं, फिर भी यह हमारे भूजन का आविशे कवयब है, और इसका आयतन बढ़ा धिरती हैं, रुक्षांस बिना पचा भूजन को बहार निकालने में हमारे शरील की सहायता करता है, यह कुछ अपस्ष्ट पदार तो जैसे कि मों उत्रत पसीने को शरील से बहार नि जल örtने हैं कि यहां जाल बार बाहर क कारें कारें करते mathematics उत्युक्त के खीजा होगा MR kendall कि में उनने की प्रड़ेबस जाल पर है C Charlotte क places the आठी preview जाल ओन देखें कि क्या कोई अनिस तरोथ हमारे यहांओ प्रयदान करते हैं तो हम दिखेंगे क्रीफ अलाब तीन में एक टमाटर या निबू जासा कोई फल ले और इसे छोटे-छोटे हिस्सों में काट लें लेना है एक टमाटर या निबू लेना है क्या ऐसा करते समय आपके आप गीले होते हैं तो हम देखते हैं कर के खादे पधार्थो निबू नसदोर और तो हम देखते हैं जल होता है और कोछी मा तक हमारे चारीर के लिए आवशक गली तो परती से हो जाती है कि आत्विशन को पेका आपके समय गेले हूग उसमें बोका जल डालें तो मिद्यक्तम हैं कि क्वधार्ट को पकाते समय भी चल डाल लेते हैं तो हम देखिंगे संतुलित आहर के बारे में कि संतुलित आहर यारने की बैलेंस्दी फूड होगा वो क्या होगा तो सामने था पूरे दिन में जो कुछ भी हम घाते हैं उसे आहर कहते है अजाखत पुरे दिन जो भी खाहा होगा हमारी हार, हमारे चाई्य रिदि और अच्छे सुास्ते को बनाई रखनी के लिए हमारे हार में वे साभी पोशकतत्व उच्छत मात्रह में होने चाहिए, जिन जिन पोशकतत्व के अवाशकत्तव वो सब उसमें उचित मातरा में अच्छी मातरा में होने चाहिए कोई भी पोशक्तत्व ना आवशक्ता से अधिक और ना ही कम तो हमारे आहर में क्या है अच्छे पोशक्तत्व सारे होने चाहिए तो हमारे आहर में पर्याप मातरा में रुक्षांस तता जल्बी होना चाहिए आप जो भी खाते हैं उसका एक चार्ट तयार कीजिए आपको क्या करना एक चार्ट और आपको ऐसे ही अपनी बैलेंस डाइट आपकी बनेगी और आपको इसकी आज़त पर जाएगी तो जांच कीजिए कि प्रत्ति दिन जो बोजन आप करते हैं क्या उसमें सभी पोशक्तत उपस्तित हैं दाल मूंग फली सोया मीन अंकुरित बीज मूंग वचना और किन्वित भोजन दक्षिन भारती भोजन जैसे की इडिली समीस को हम बोलते हैं किन्वित भोजन आटी कमिश्रन मिस्सी रोटी थेपला अनाज इडली और दानों से बना फिर केला पालक सत्तु ग पखाना भी चाहिए ताकि इसके पोषकता तो नश्ट नहां हो तो हमें क्या करते हैं विटामिन नश्ट हो जाते हैं। तो इसके बात ही में जता खनेजलवण लवन को ऊपसच को बार न बार हो है यह तो Chip database ने लिए पहले हैं तो पहेली में जानने आदे स्ट्ट कह बोजन में इससे पहेले तो पहेले हमेंने के लिए बेहने के अबिवाजन वी एतुप अलग होते हैं लेकिन जैसे जो मासा हरी है उनके लिए अलग होते हैं लेकिन उन्हें भी इन सभी अविवों की आवशक्ता होती है ठीक है हम सभी जानते हैं कि पकाने से बोजन का स्वार बढ़ता है तता इससे पचाने में आसानी होती है और इसके साथ साथ पकाने में कुछ पुष्ट तत्वों की हानी भी हो सकती है यदि बोजन पकाने में अतिदिक जल का उपयोग किया जाता है और बाल में उसे फेक दिया जाता है तो कई लाबदाय प्रोटीन ततक हनिजलवनों की हानी हो जाती है तो हमें क्या करना चाहिए कि इनको अच्छे से दोना भी कि हर समय वसायुक्त खाना ही सरवुत्तम भूजन है एक कटोरी कारो हाइड़ेट युक्त भूजन की अपिक्षा एक कटोरी वसायुक्त भूजन अदे कूर जा देगा क्या ऐसा ऐसा नहीं होता ठीक है अतहा उसने तली हुई चीज़े समोसा पूरी मलाई रबड़ी पेड चाहिए अप्रचोर वसायुक्त भूजन ही खाया तो संतुलन नहीं बनेगा हमारे चरीज में क्या आप सुछते हैं कि ठीक था अनी संदे नहीं इतना अथिक वसायुक्त भूजन खाना हमारे लिए बहुत हानी कारण हो सकता है हमें हर तशा का बोजन काना चाहिए सिर्फ ग्रष्टक जाएगा जाएगा भूजन अब हम देखते हैं अभाव जन्य रोग जिसके पास भोजन नहीं होता है उसके रोग हो जाता है व्यक्ति खाने के लिए पर आप भोजन पा रहा है लेकिन कभी-कभी उसके विशिश पोषक की कमी हो जाती है यदि यह लंबी अब तक रहती है तो व्यक्ती इसके अभाव से ग्रसित हो सकता है और एक या अधिक पोशकत का अभाव हमारे चरीद में रोग है लुवेक्तियां उत्पन कर देता है तो रोग उत्पन हो जाते है वे रोग जो लंबी अइदी तक पोशकों के अभाव के खारण होते होने अभाव जन रोक कहते हैं। यदि कोई व्यक्ति अपने भोजन में परयाप्त प्रोटीन नहीं ले रहा है। उसे कुछ रोग हो सकते हैं, जैसे व्रध्धी का अवरुद्ध होना, मतलब व्रध्धी नहीं होगी। बालों के रंग का उड़ना बाल सफेद हो सकते हैं तर्चा की बीमानी हो सकती है पैचिस हो सकता है तो यदि प्रोटीन तरह से कार्भोहाइड़ित दोनों ही किसी व्यक्ति के आहर से एक लंब समय तक अनुपस देत रहें तो व्रद्धी पूरी भले या बस एक ना खाये ले विटामिनों और खनिशलवनों के अभाव से विभिन रोग विक्रतियां हो सकती है इन में से कुछ तूप पंठी में दर्शाय गए हैं सभी अभाव जन्य रोगों की रोग थाम संतुले तार लेने से की जा सकती है सद्याय में हमने सोयम से जानने के कोशिश की कि विभिन चेत्रों के भोजन में इतनी अधिक विविदता होते हुए भी आहर में पोशक्तत्रों का वित्रन सामाने है कि अलग-अलग हम भोजन खाते हैं लेकिन जो पोशक्तत्रों का वित्रन होता है वो सामाने होता है वित्रन हमारे भोजन में आवशक पोशक्तत्रों की उपस्ति तो निस्चित करता है अब हम देखेंगे सानी 2.3 में विटामिन और खने लगणों के अभाव के कारण होने वाले कुछ रोग अगर हमाया पास विटामिन ए नहीं होगा तो हमें क्या होगी द्रिश्टी हींता होगी और इसके लक्षन क्या होगे कि कमजोर द्रिश्टी और अ करणा बड़ल ऑए utaion स्तियाया जोगी लूर को जाना एक कलूंसे विटामिन की कमई से स्कर भी होगा तो मसूरे खुलते घाउ मेद्ध सह में लगए गाविगा रिकेट्स हो जाए मुलायमोर जाना किलेंगे ग३य परकेटाय, हमारे संतोलेत चाल, कम्या जाना रासिया और कभीर झाल कोर दर गढ़ा, आर्यण के स्शाँटर सकते हैं было, करिंग कोई-डाथ, नहीं, बनीज देखी है हम दिखेंगे प्रमुक्षब क्या थे हमारे संतुलित आहार बैरी बैरी इक है कारभु हाइडिट है और्जा एनरजी कारभु हाइडिट जो नहीं देखे वसा खनेज पोशक प्रोटीन लुक्षान सिस्करवी मंड और विटामिन मंड क्या था हमारा स्वल्क्राथ अब हम देखते हैं सारंश हमारे फोजन के मुख्य पोच्छ ततों के नाम कार्भो हाइडरेट प्रोटीन वसा विटामिन तता खरिज लवण है इनके अधरिक्त भोजन में आहार ही रेशे तता जल भी होते हैं कार्भो हाइडरेट तता वसा हमारे शरील को मुख्य रूप से उर्जा देते हैं किया देते हैं हमारे शरील को उर्जा और प्रोटीन तता खरिज लवण के आवशक तता परयापकर रुख्यांस और जल उचित मात्रा में उपस्षित रहते हैं हमारे अहार में लंबी अवदी तक एक या अधिक पोशक तत्वों की निउनता से विशि स् हमारे questions हमारे बुझन के मुख्य पोशक तत्वों के नाम लिखिए तो हमने जो 20 में पोशक तत्व पढ़े हैं कार्वाइड विटामिन और वसा तो हम इन सब के हमें नाम लिखना है तो निमलिक्षित के नाम लिखिए पोशक जो मुख्य डूप से हमारे चरीड को उर्जा द लिखना है तो वह खने जो जो अश्तियों के लिए आवशक है और तो आपको इस टेप्टल को समझने के बाद आपको इनकी आंसर्स खुद लिखने हैं और इसके बाद में आपको डिस्क्रिप्शन में आपको इस आंसर्स के लिए प्रवाइड कर दूँगी और दो ऐसे ख दो नाम लिखने है ठीक है फिर केवल अभी है कि हमारे सही गलत हैं और केवल चावल खाने से हम अपने शरीर को पूशन आपशक तक बूरा कर सकते हैं क्या संतुले ताहर काकर अभाव जन्ने रोगों की रोग ठाम की जा सकती है शरीर के लिए संतुले ताहर में नानव होता है और हमारे बुजर में खालिस्तान के अभाव से रतौन दी होता है अब प्रस्तावित परियुजना है क्रिया कलाब भी आपको करना है एक 12 वर्ष के बच्चे को एक संतुले ताहर चार्ट तयार कीजिए और अहर चार्ट में उन खाल पतारतों को संबलित करें जो ख कि हमारा चैप्टर 2 जिसका नाम है जण्थ वस्ततु से वस्त्रितक तंथ वस्त्रितक मतलब हम ने कैसे वस्त्रों का निर्मान किया है धागों से तो हम उसके बारे में पढ़ेंगे तो अगर आपको यह चैप्टर अच्छे से मजय मैं आया है आप प्लीज इस चैनल को सब सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको लेटिस्ट अपडेट्स मिले और अपने फ्रेंड्स के साथ इसको जादा से जादा शेयर कीजिए ताकि उनका भी अच्छे से पढ़ाई उनकी हो सके